क्या आपको पता है कि सूजी में ढेर सारी सब्जियां डाल के यदि बनाया जाए तो क्या बनेगा? तो दिमाग में एक ही बात हिंट करेगा कि वो उत्पम बनेगा या फिर चीला बनेगा, लेकिन नहीं, आज मैं एकदम डिफरेंट यूनिक नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको हम आज सूजी से बनाएंगे, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाना बहुत ही इजी। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो एक बाउल में एक कप सूजी, बारीक हो या मोटी वाली कोई सी भी चलेगी। तो साथ में ही टेक्सचर के लिए कुछ डिफरेंट डालना है। डिफरेंट में क्या, जो बाइंडिंग का काम करेगा। तो एक चम्मच बेसन डालना है, जो हमारे घरों में नॉर्मल बेसन रहता है ना, वही बेसन है। इसे क्या होगा, टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। अब साथ में ही डालेंगे एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से क्या होता है, क्रिस्पी आती है एकदम, मीन्स बहुत अच्छा बनेगा। और अब इसमें एक कप डाल देंगे मट्ठा, छाछ, यदि दही है तो दही भी डाल सकते हो। दही को पतला कर लें या फिर दो चम्मच खट्टी दही डाल दो। छाछ डालने से क्या होता है कि थोड़ा सा खटास आता है और अच्छा टेस्ट आता है। ऐसा ना सोचें कि खट्टा खट्टा लगेगा, बिल्कुल भी नहीं लगता है। और अभी मौसम थोड़ा सा ठंड का है तो छाछ भी खट्टा नहीं होता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो सूजी को हमने दस मिनट के लिए छोड़ दिया था, तो सूजी पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया है, थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। पानी पूरा, पानी तो हमने डाला ही नहीं है, छाछ डाला है तो पूरा छाछ सोख कर लिया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, कुछ कटी हुई सब्जियां डालेंगे। तो सब्जियां में क्या डालना है, प्याज डाल देना है एक मीडियम साइज़ का। प्याज खाते हो तो डालें और नहीं खाते हैं तो फिर स्किप भी कर सकते हैं। साथ में ही एक कटा हुआ शिमला मिर्च मीडियम छोटे साइज़ का, और अदरक और हरी मिर्ची, तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और आधा चम्मच जीरा। बेसिक मसाला है, कम मसाला में बन के रेडी होता है और खाने में भी अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल के मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं मैं थोड़ा सा ही पानी डाली हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं डाली हूँ। ज़्यादा पतला नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि यदि गाढ़ा रहेगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आसानी से ये नाश्ता बन जाएगा। और यदि आप पतला कर देंगे तो अच्छा नहीं बनेगा, तो इस बात का ध्यान रखना है। यदि ज़्यादा पतला कर देंगे तो हो सकता है बिखर भी जाएगा या फिर तेल सोख करेगा, और गाढ़ा रखेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत ही अच्छी तरह से बनेगा। तो अब ये देखिए मिक्सचर बन के रेडी हो गया है। तो इसे दो मिनट तक इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, क्योंकि सूजी है, सूजी को मिक्स करेंगे तो एकदम फ्लफ़ी हो जाएगा। अब देख सकते हैं बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ गया है। तो अब नाश्ता बनाने के लिए क्या करेंगे, एक पैन लेंगे, पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। अब तेल डाल के एक चम्मच इस तरह से घोल डाल देंगे। गाढ़ा ही रखना है, बहुत पतला हमने नहीं किया है। बस एक चम्मच घोल डालेंगे और हल्का सा चम्मच को इस तरह से इसके ऊपर चला देंगे तो अपने आप सेप ले लेगा। आप नहीं भी चलाएंगे ना तो भी अपने आप वो सेप ले लेगा।
जब ये नाश्ता बनाएंगे तो इस बात का ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम हाई रखें, हाई फ्लेम में ही इसे सेकें तो जल्दी सिक जाएगा। तो क्या करना है, अब झारा से इसके ऊपर हल्का हल्का तेल डालेंगे, जो कच्चापन दिख रहा है ना वो अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। क्योंकि कढ़ाई रहता है तो कढ़ाई में आप घोल डालेंगे तो वो डूब जाएगा नीचे, लेकिन पैन में क्या होता है कि उन अन-, कितना तेल डालेंगे, पूरा भर के तो नहीं डालना है, डालेंगे तो थोड़ा सा ये मैं तेल डाली हूँ। तो थोड़ा सा तेल डालने के बाद क्या होता है, एक साइड तो अच्छी तरह से सिक जाएगा और ऊपर अच्छे से नहीं सिकेगा, इसलिए इस तरह से तेल डाल दे रही हूँ। और कढ़ाई में क्या होता है कि थोड़ा सा तेल डालो तो बहुत सा तेल हो जाता है और एक एक पीस करके बनाते जाओ तो अच्छी तरह से वो सिक जाता है। लेकिन इसमें क्या होता है फ़ायदा, एक बार में आपका ढेर सारा बन के रेडी हो जाता है, पाँच छः पीस भी। तो अच्छी तरह से अब ये सिक गया है, गोल्डन कलर का हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। निकालने के बाद बाकी का भी सेम ना ऐसे ही सेक लेंगे। और दूसरा देखिए मैं क्या कर रही हूँ, घोल को थोड़ा सा पतला कर दी हूँ। पतला करने से क्या होता है कि एक चम्मच देंगे, फैलाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, आसानी से फैल जाएगा। लेकिन ये थोड़ा सा तेल ज़्यादा सोख करेगा। जो थोड़ा सा गाढ़ा घोल रहता है वो क्रिस्पी ज़्यादा लगता है खाने में, कड़क ज़्यादा होता है। और जो थोड़ा सा आप घोल को पतला करेंगे ना तो थोड़ा सा उसे सॉफ्ट बनेगा। तो देखिए ये भी बैच बन के रेडी हो गया है। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि आप देख सकते हैं एकदम जालीदार बना है। यदि आप इसे आधा पौना घंटा के लिए यदि छोड़ देते हैं तो और ज़्यादा जाली बनता और बिल्कुल भी तेल नहीं सोख किया है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।